हेलो फ्रेंड्स, priya'r kitchen में आप सभी लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ एक KFC style chicken recipe. इसे देख के जो है बच्चे हो चाहे बड़े, सभी का मुंह में आ जाता है पानी, क्योंकि सभी को पसंद आते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख सकते हैं ये चिकन जो है बाहर से कितना क्रंची है और अंदर से जो है बहुत ही सॉफ्ट है। इसे खाने में बहुत ही यम्मी लगते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो मेरे वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिए।
तो इधर जो है सबसे पहले लेंगे एक बड़ा सा बाउल, इसमें हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने लिए हैं वन टीस्पून जो है दही, वन चौथाई टीस्पून जो है काली मिर्च पाउडर यानी कि ब्लैक पेपर पाउडर, वन टीस्पून लिए हैं हमने सोया सॉस, वन टीस्पून हमने लिए हैं टमाटर केचप और जो है वन टीस्पून लिए हैं हमने यहाँ पे नींबू का रस। दे के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम देंगे वन चौथाई टीस्पून जो है अदरक का पेस्ट और हाफ चम्मच जो है लहसुन का पेस्ट। दे के इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसमें हम देंगे वन टीस्पून नमक। नमक दे के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें जो है अभी चिकन डाल के चिकन को मैरिनेट करेंगे। तो हमारा मसाला पेस्ट जो है रेडी है। और यहाँ पे देखिए हमने लिए हैं पाँच पीस जो है चिकन लेग पीस लिए हैं और लेग पीस को हमने देखिए इधर बीच में से ऐसे करके कट कर लिया है। इससे जो है चिकन के अंदर तक मसाला चला जाएगा, बहुत ही टेस्टी और अच्छा लगेगा। तो चलिए इसमें जो है अभी चिकन को डाल देते हैं। डाल के चिकन को अच्छे से मैरिनेट कर लेते हैं। मैरिनेट करके इसे आप ओवरनाइट के लिए छोड़ देंगे तो बहुत ही अच्छा है। आपके पास अगर टाइम नहीं है तो आप इसे चार से पाँच घंटे के लिए रख सकते हैं, फ्रिज में रख दीजिए। तो चलिए इसके तो मैं हाथ से ही जो है अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसे अभी ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन लगा के इसे अभी फ्रिज में मैं चार से पाँच घंटे के लिए रख दूँगी। तो इधर देख सकते हैं पाँच घंटा हो गया है। उसके बाद जो है मैं चिकन को ऐसे निकाल के लेकर आई हूँ फ्रिज से। तो देख सकते हैं कितना पानी छोड़ दिया है, क्योंकि इसमें दही नमक है। तो चलिए इसको अच्छे से एक बार मिला लेते हैं। मिलाने के बाद इसमें जो कोटिंग करेंगे उसके लिए मसाला तैयार करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने एक बड़ा सा बाउल लिए हैं। इसमें हम दे रहे हैं वन कप ब्रेड क्रम्स। ये ब्रेड क्रम्स जो है हमने घर में ही बनाया है। तो ये मतलब इसमें देंगे देखिए फोर टी स्पून जो है मैदा। तो यहाँ पे मैदा का इस्तेमाल मैं कर रही हूँ और दे रही हूँ टू टेबल स्पून जो है कॉर्नफ्लावर पाउडर। दे के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें देंगे वन टीस्पून जो है ब्लैक पेपर पाउडर और देंगे हाफ टी स्पून लाल मिर्च, जो नॉर्मल नॉर्मल जो लाल मिर्च होता है उससे उसको देंगे और देंगे हाफ टी स्पून जो है नमक। दे के इसको अच्छे से मिला लेंगे। तो हमारा जो है कोटिंग के लिए मसाला एकदम रेडी है। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं। और यहाँ पे देखिए हमने लिए हैं दो अंडा। इसमें अभी वन चौथाई चम्मच जो है देंगे नमक। दे के इसको अंडा को अच्छे से फेंट। तो चलिए हमारा सब कुछ रेडी है। इधर अंडा है, इधर चिकन है और इधर कोटिंग के लिए पाउडर मसाला भी है। तो इस सबसे पहले हम जो क्या करेंगे, तो इसको अच्छे से हाथों के मदद से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये जो पाउडर मसाला हम बनाए थे, इसमें हम इस तरह से इसको मतलब हिलाते हुए इसको कोटिंग करेंगे। इससे जो है बहुत अच्छे से कोटिंग होता है। तो हमने जो है दोनों हाथ का इस्तेमाल कर रही हूँ, दोनों हाथ से जो है बहुत अच्छा होता है। तो देख सकते हैं इसको दबाते हुए थोड़ा सा इसको अच्छे से कोटिंग कर लिया है। एक बार हमने कोटिंग कर लिया है तो इसमें मैं डबल कोटिंग करेंगे, इसीलिए देखिए फिर से हमने अंडा में इसको डिप किया है। डिप करने के बाद जो है इसमें देखिए फिर ब्रेड क्रम्स के ऊपर इसको ऐसे करके हिलाते और थोड़ा सा दबाते हुए जो है इसको कोटिंग कर लेंगे। थोड़ा दबाते हुए करने से क्या होता है, ये जो ब्रेड क्रम्स है बहुत अच्छे से इसमें सेट हो जाता है। तो हमारा जो है एक बन गया है। तो ऐसे ही करके मैं सबको बना लूँगी। तो चलिए ऐसे ही करके मैं सबको बना लेते हैं। तो देख सकते हैं हमने जो है सबको बना लिया है। अभी चलते हैं फ्राई पैन के तरफ। तो इधर हमने जो है पहले से ही गैस में फ्राई पैन और तेल रखे थे जो गर्म हो गया है। तो अभी इसमें एक एक करके मैं ये चिकन लेग पीस को डाल देंगे। डाल के इसको अच्छे से हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसको फ्राई कर लेंगे। तो चलिए, और गैस का फ्लेम को हमने एकदम स्लो रखा है, नहीं तो अंदर से जो है कच्चा रह जाएगा। तो देख सकते हैं हमारा जो है एक फ्राई हो गया है, हल्का गोल्डन कलर आ गया है। तो इसे हम निकाल लेंगे। तो इसमें जो है गैस का फ्लेम को स्लो ही रखना है, नहीं तो अंदर से जो है कच्चा रह जाएगा और बाहर से इसमें जल जाने का डर रहेगा। तो हमारा KFC style chicken जो है बनके एकदम रेडी है। तो देखने में कैसे लग रहा है, देख के ही तो आ जाते हैं मुंह में पानी। तो गर्मा गर्म इसे सॉस के साथ थोड़ा सा इसको साफ कीजिए। और आप लोगों को देखिए मैं चिकन को काट कर कर भी दिखा रही हूँ। अभी जो है बहुत ही गर्म है, तो इसीलिए मैं देखिए एक फॉक के मदद से आप लोगों को दिखा रही हूँ। देख सकते हैं कि जो चिकन है बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो कैसा लगा मेरे वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। थोड़ा सा भी अगर अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। चैनल में नया है तो रेड कलर का बटन को प्रेस करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साइड में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कर दीजिए ताकि नया वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए फिर मिलते हैं, बाय बाय।